हेलो दोस्तों, आज की इस मेडिकल लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि दवाइयों को कैसे आइडेंटिफाई करें, कैसे पहचानें कि कौन सी दवा किस काम में आती है। हम जो है दवाई के लास्ट के नाम से ही, मतलब लास्ट के अक्षरों से ही, जिसे हम suffix बोलते हैं, इसके ज़रिए हम किसी भी दवा का यूज़ जान सकते हैं। बहुत अच्छी ट्रिक है जानने की कि आप जो है दवाई के नाम से ही उसके यूज़ के बारे में जान सकते हैं। वो क्या ट्रिक है हम आपको इस वीडियो में आगे बताएंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम आपसे कहना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों किसी भी दवाई को, को जानने के लिए जो है उसके नाम में ही कुछ लास्ट के अक्षर होते हैं जिसके ज़रिए हम जान सकते हैं। जैसे सबसे पहला आप देख सकते हैं प्राजोल। ये प्राजोल जो है ये एक suffix है, मतलब लास्ट का शब्द है, जो साल्ट होता है उसका लास्ट का जो नाम है ये प्राजोल। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा ओमीप्राजोल, यहाँ पे लिखा पेंटाप्राजोल, यहाँ पे लिखा रेबीप्राजोल और यहाँ लिखा लेंसोप्राजोल। आप देख सकते हैं सबके पीछे प्राजोल लिखा है। और आप देख सकते हैं यहाँ हमने एग्जाम्पल में इमेज भी दिखाया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राजोल लिखा है इस medicine के पीछे, इस medicine के पीछे भी प्राजोल लिखा है, यहाँ भी प्राजोल लिखा है। और ये जो है क्लास ऑफ ड्रग, मतलब किस क्लास की किस कैटेगरी में ड्रग आती है प्राजोल की, ये जो होती है दोस्तों ये पीपीआई मतलब प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होती है, मतलब इस क्लास की जो है ये ड्रग होती है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि ये कब दी जाती है, ये दी जाती है एसिडिटी, गैस बनने में, जब किसी को एसिडिटी होती है गैस बनती है तब दी जाती है, या फिर पेप्टिक अल्सर मतलब पेट में छाले होना, जब पेट में छाले हो जाते हैं किसी के, पेप्टिक अल्सर होता है तब ये दी जाती है। तो दोस्तों आप ध्यान में रखिएगा कि प्राजोल जिस भी medicine के पीछे लिखा हो लास्ट के अक्षर, तो वो जो है एक पीपीआई मतलब गैस को दूर करने की दवा है। तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आता है फ्लोक्सासिन। आप देख सकते हैं फ्लोक्सासिन ये लास्ट के अक्षर हैं, मतलब लास्ट के दवाई का नाम है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है ओफ्लोक्सासिन, नॉरफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन और लीवोफ्लोक्सासिन। आप देख सकते हैं सबके पीछे फ्लोक्सासिन लिखा हुआ है। ये जो है आप यहाँ भी देख सकते हैं, ये सारी दवाइयों के पिक्चर हैं, इसमें यहाँ सब में फ्लोक्सासिन, फ्लोक्सासिन और फ्लोक्सासिन लिखा हुआ है। अगर इसके हम क्लास की बात करें, कौन सी क्लास की है ये ड्रग, तो ये एक antibiotic कैटेगरी की medicine होती है जिसके भी पीछे फ्लोक्सासिन लिखा होता है। आप जो है फ़ौरन समझ जाइए कि ये एक antibiotic medicine है। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो किया जाता है यूटीआई इन्फेक्शन। यूटीआई इन्फेक्शन मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मूत्र नली में इन्फेक्शन अगर हो जाता है किसी को तब ये दी जाती है। या फिर आई इन्फेक्शन, आंखों में इन्फेक्शन हो जाता है, आंखों में संक्रमण हो जाता है तब ये दी जाती है। या फिर ईएनटी इन्फेक्शन मतलब नाक का कान गले में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी दी जाती है। और लास्ट इसका काम होता है लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है तब भी जो है ये यूज़ में ली जाती है। तो दोस्तों जब भी आपको कोई ऐसी medicine मिले जिसके पीछे फ्लोक्सासिन लिखा हो तो आप फ़ौरन समझ जाइए कि ये एक antibiotic medicine है।
फिर नेक्स्ट आता है दोस्तों सोन। आप देख सकते हैं सोन, सारी medicine के पीछे सोन लिखा है, जैसे कि बीथामेथासोन, डेक्सामेथासोन, हाइड्रोकॉर्टिसोन और फ्लोरोडोकॉर्टिसोन। तो आप देख सकते हैं सोन लिखा है सबके पीछे, यहाँ भी सोन, यहाँ भी सोन, सब जगह सोन लिखा है। यहाँ पर आप इमेज में भी देख सकते हैं कि सोन लिखा हुआ है। तो ये जो है क्लास ऑफ ड्रग किस क्लास की है, तो ये जो है स्टेरॉइड क्लास की, मतलब स्टेरॉइड कैटेगरी में आती है ये दवाई, और इसका यूज़ किया जाता है एलर्जी एंड इन्फ्लामेशन, मतलब एलर्जी हो जाती है किसी को, खुजली हो जाती है तो उस एलर्जी में इसको दिया जाता है, या फिर इन्फ्लामेशन मतलब सूजन हो जाती है बॉडी में, कहीं भी अगर सूजन हो जाती है तब भी ये दी जाती है। तो आपको जब भी कोई ऐसी medicine मिले जिसके पीछे सोन लिखा हो तो आप समझ जाइए कि ये एक स्टेरॉइड कैटेगरी की medicine है जो कि एलर्जी और सूजन में काम आती है। तो दोस्तों आप इसका भी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट हमारी जो medicine आती है जिसके पीछे लिखा होता है माइसिन। आप देख सकते हैं माइसिन, जैसे कि यहाँ लिखा एजिथ्रोमाइसिन, इरेथ्रोमाइसिन, क्लैथ्रोमाइसिन और नियोमाइसिन, सबके पीछे आप देख सकते हैं माइसिन शब्द लगा हुआ है। तो ये जो है आप इमेज में भी देख सकते हैं सबके पीछे माइसिन लिखा हुआ है। और ये जो है एक antibiotic क्लास की ड्रग होती है, मतलब इसकी जो कैटेगरी होती है वो antibiotic होती है। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो किया जाता है नमूनिया, जब किसी को नमूनिया हो जाती है तब इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर स्किन इन्फेक्शन, जब किसी के त्वचा में इन्फेक्शन हो जाता है, खाल में इन्फेक्शन, तब ये दी जाती है, या फिर यूटीआई इन्फेक्शन मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मूत्र नली में इन्फेक्शन संक्रमण हो जाता है तब भी ये दी जाती है, या फिर साइनेटिक्स। दोस्तों साइनेटिक्स एक ऐसी डिसीज़ होती है, इसमें क्या होता है कि मौसम बदलने से ही एकदम से नज़ला होने लगता है, छींके ज़ुकाम होने लगती है, ज़रा सा मौसम चेंज होने से लोगों को, तो वो साइनेटिक्स होती है, तो उसमें भी यूज़ में दी जाती है, antibiotic कैटेगरी है। दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आती है साइक्लिन। आप देख सकते हैं साइक्लिन, सारी दवाइयों के पीछे, सारी medicine के पीछे साइक्लिन लिखा है, जैसे कि डोक्स, डॉक्सीसाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन, मीनोसाइक्लिन और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन। आप देख सकते हैं सबके पीछे साइक्लिन शब्द लगा हुआ है। तो ये जो है आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, इमेज में यहाँ सब साइक्लिन लिखा हुआ है। तो ये जो है क्लास ऑफ ड्रग किस क्लास की है, तो ये है एक टेट्रासाइक्लिन antibiotic, ये टेट्रासाइक्लिन antibiotic होती है और इसका यूज़ किया जाता है respiratory tract infection. Respiratory tract मतलब हमारे सांस नली में जब हम सांस लेते हैं, फेफड़े वगैरह, ये सांस की नली होती है, तो इसमें इन्फेक्शन हो जाता है किसी भी तरह का, तब ये यूज़ में ली जाती है। या फिर यूटीआई इन्फेक्शन मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मूत्र नली में, पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो जाता है तब ये दी जाती है। या फिर एक्ने एंड पिंपल, जब किसी को कील, कील मुहासे निकलते हैं तब ये सारी medicine दी जाती है। ये एक टेट्रासाइक्लिन antibiotic होती है। दोस्तों आप अब इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
फिर नेक्स्ट आती है दोस्तों फिल। आप देख सकते हैं सारी medicine के पीछे फिल लिखा है, जैसे कि सल्डेलाफिल और टेडेलाफिल और एवेनाफिल। तो सबके पीछे जो है फिल लिखा है, आप देख सकते हैं। और आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं कि सबके पीछे फिल लिखा है, यहाँ भी फिल, यहाँ भी फिल। तो ये जो है दोस्तों, अगर हम इसकी क्लास की बात करें, किस क्लास की, किस कैटेगरी में आती है ये ड्रग, तो ये होती है फास्फोडाई एस्ट्रेस इनहिबिटर, इस कैटेगरी में ये आती है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन मतलब नापुंसकता में इस्तेमाल में आती है। बहुत सारे पुरुष ऐसे होते हैं जिन्हें ना नापुंसकता होती है, वो अपने पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाते, तो उस परेशानी में ये दी जाती है। तो दोस्तों आप इसका भी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आता है डाजोल। आप देख सकते हैं डाजोल, जैसे कि एल्बेंडाजोल और मेबेंडाजोल और मेट्रिन मेट्रीनाडाजोल, सबके पीछे आप देख सकते हैं डाजोल लिखा हुआ है। और ये जो है, अगर हम इसकी क्लास की बात करें, किस क्लास में ये आती है, तो ये आती है एंटी हेलमेथिक कैटेगरी में आती है, एंटी हेलमेथिक ड्रग होती है ये। आप यहाँ देख सकते हैं पिक्चर में सबके पीछे जो है डेजोल लिखा है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें तो एंटी वॉर्म, ये एक एंटी वॉर्म medicine होती है जो कि पेट के कीड़े मारने में काम में आती है। बहुत सारे बच्चों के पेट में कीड़े होते हैं, वॉर्म होते हैं, तो उन्हें मारने का ये काम करती है। तो आपको जब भी कोई ऐसी medicine मिले जिसके पीछे डेजोल लिखा हो तो आप फ़ौरन समझ जाइए कि ये जो है पेट के कीड़े मारने की दवा होती है। फिर नेक्स्ट आता है इरामाइन। आप देख सकते हैं यहाँ सब में लास्ट में इरामाइन लिखा है, जैसे कि फेनिरामाइन और क्लोरोफेनिरामाइन। तो यहाँ सबके पीछे इरामाइन लिखा है। और ये ड्रग जो होती है, इसकी अगर हम क्लास की बात करें तो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग होती है, इन सबके पीछे इरामाइन होता है। और इसका यूज़ किया जाता है एलर्जी, जब शरीर में किसी भी तरह की एलर्जी हो जाती है, किसी भी तरह की एलर्जी अगर होती है तब इसको दिया जाता है। या फिर रनी नोस, रनी नोस मतलब नाक बहना, जब किसी बच्चे की या बड़े की नाक बहती है तब भी इसको देते हैं। या फिर स्नीजिंग, स्नीजिंग मतलब छींके आना, जब छींके आती हैं किसी को तो उन छींकों रोक को भी रोकने में ये यूज़ में ली जाती है। ये सभी तरह की एलर्जी में यूज़ में ली जाती है। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आता है नाजोल। आप देख सकते हैं सबके पीछे लिखा है नेजोल, जैसे कि हमने अभी पीछे पढ़ा था डेजोल और ये है नेजोल। तो जैसे कि लिखा कीटाकिनाजोल, फिलोकिनाजोल, मीकोनाजोल और इट्राकिनाजोल। आप देख सकते हैं सबके पीछे नाजोल लिखा और यहाँ इमेज में भी सबके पीछे नेजोल लिखा है। और ये जो है एक एंटी फंगल कैटेगरी की क्लास की ड्रग होती है और इसका यूज़ किया जाता है treat fungal infection, fungal infection को ठीक करने के लिए जो है इसको यूज़ में लिया जाता है। जब शरीर में त्वचा में किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तब इसको यूज़ में लिया जाता है। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आता है सेट्रोन। आप देख सकते हैं जैसे कि लास्ट में यहाँ लिखा है सेट्रोन, ओंडासेट्रोन और, और ग्रेनिस्ट्रोन। आप यहाँ देख सकते हैं कि सेट्रोन लिखा है दोनों जगह, यहाँ इमेज में भी सेट्रोन लिखा है। तो ये जो है एक एंटी इमेटिक्स क्लास की ड्रग होती है एंटीमेटिक्स, और इसका यूज़ किया जाता है नोजिया एंड वोमिटिंग। नोजिया का मतलब जी मचलाना, मचली आना, और वोमिटिंग का मतलब उल्टी होना। जब किसी का जी मचलाता है, उल्टी होती है, तब इसको यूज़ में लिया जाता है। फिर नेक्स्ट आता है जोसिन। आप देख सकते हैं सबके पीछे जोसिन लिखा हुआ है, जैसे कि पिराजोसिन, टेराजोसिन और डेक्साजोसिन, सबके पीछे जो है सिन लिखा है, आप लास्ट में देख सकते हैं। और इस इन इमेजों में भी आप देख सकते हैं कि जिल, सिन लिखा हुआ है सबके पीछे। और ये जो है एक अल्फ़ा ब्लॉकर की कैटेगरी में आती है, मतलब क्लास की जो है ये अल्फ़ा ब्लॉकर की क्लास की है, और इसका यूज़ किया जाता है हाइपरटेंशन, जब किसी का ब्लड प्रेशर नॉर्मल स्तर से बढ़ा हुआ रहता है, मतलब बीपी बढ़ा रहता है उसका, तब उसको ये दी जाती है। फिर आती है नेक्स्ट हमारी दोस्तों लुकास्ट। आप देख सकते हैं लुकास्ट, यहाँ सबके पीछे लुकास्ट लिखा है दोनों medicine, जैसे कि मोन्टुलाकास्ट और जेफ्रिलाकास्ट, तो इन दोनों के पीछे जो है लुकास्ट लिखा है, और आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं। और ये जो है ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट होती है, ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट कैटेगरी में आती है ये, और इसका यूज़ होता है कफ एंड कोल्ड, मतलब सर्दी ज़ुकाम में ये दी जाती है, और ब्रोंकाइल अस्थमा, जब किसी को ब्रोंकाइल अस्थमा हो जाता है तब भी ये दी जाती है। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर नेक्स्ट आती है फेनेक। आपने काफ़ी देखा होगा medicine में जो है साल्ट के पीछे फेनेक लिखा होता है, जैसे कि डिक्लोफेनेक, एसिक्लोफेनेक, आप देख सकते हैं यहाँ फेनेक लिखा है, आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं। और ये जो होती है, अगर इसकी हम क्लास की बात करें किस क्लास में आती है, तो ये आती है एनासाइड्स कैटेगरी की, मतलब non steroidal anti inflammatory drug होती है ये। और इसका यूज़ होता है रिड्यूस फीवर, मतलब बुखार को कम करने में, जब बुखार आ जाता है तब इसको दिया जाता है, या फिर रिड्यूस पेन, दर्द होता है तो दर्द को कम करने में भी इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर रिड्यूस इन्फ्लामेशन, सूजन को कम करने में भी इसको देते हैं। तो इसके ये तीन काम होते हैं। फिर नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा ओलोन। आप देख सकते हैं ओलोन, जैसे कि पर्डिसेलोन और मेथापार्डिसेलोन, आप देख सकते हैं दोनों के पीछे सेलोन, ओलोन लिखा है, और आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं ओलोन। और ये जो क्लास में आती है, ये आती है सिस्टमिक कार्डियोस्ट्रो, कार्डियोस्ट्रोइड कैटेगरी की medicine होती है, और इसका यूज़ होता है एलर्जी में, जब त्वचा में किसी भी तरह की एलर्जी होती है तब इसको दिया जाता है, या फिर ब्लड डिसऑर्डर, जब किसी को ब्लड डिसऑर्डर हो जाता है तब भी इसको दिया जाता है, या फिर इन्फ्लामेशन, सूजन हो जाती है तब भी इसको दिया जाता है। फिर नेक्स्ट आती है प्रिल। प्रिल मतलब आप देख सकते हैं सबके पीछे प्रिल लिखा है, जैसे कि लिनोस्प्रिल और एनल्प्रिल और कैप्टोप्रिल और बेंजोप्रिल, सबके पीछे प्रिल लिखा है, और आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं। और इस और इसका यूज़ होता है हाई बीपी मतलब अधिक रब जब मतलब जब किसी का जो है ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है तब इसको दिया जाता है, या फिर हार्ट अटैक जब किसी को दिल का दौरा पड़ता है तब इसको यूज़ में लिया जाता है, या फिर किडनी प्रॉब्लम्स जब किसी के गुर्दे में कोई परेशानी होती है, किडनी प्रॉब्लम होती है, तब भी इसको यूज़ में लिया जाता है। तो फिर लास्ट आती है ओलोल, जैसे कि आप देख सकते हैं सबके पीछे ओलोल लिखा है, जैसे कि प्रोप्रानोलोल, मीटोप्रालोल और एटिनालोल और ईसमोलोल, सबके पीछे लोल लिखा है। यहाँ आप अब इमेज में भी देख सकते हैं लोल लिखा है। ये जो है बीटा ब्लॉकर कैटेगरी की medicine होती है, बीटा ब्लॉकर, और इसका यूज़ किया जाता है हाई बीपी उच्च रक्त दाब में, मतलब जो है ब्लड प्रेशर जब बढ़ जाता है तो उसको कम करने में इसको दिया जाता है। तो दोस्तों आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो दोस्तों आपको हमारी दी गई जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और आप खुद से किसी भी दवाई को लेने का प्रयास ना करें। और इस वीडियो के अंदर हमसे जो मिस्टेक हुई हो, बोलने में गलती हुई उस हो गई हो तो उसे माफ़ करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।